नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel lab technologist S K पर। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो लाइक कर दीजिए। तो सबसे पहले अगर आपको काउंसिल रजिस्ट्रेशन के बारे में नहीं पता होगा तो बता देना चाहता हूं कि काउंसिल या फिर संगठन अपने से संबंधित लोगों को अपने अंडर रजिस्टर करती है, जिससे वह व्यक्ति चाहे उसने कोई भी कोर्स किया हो वो वैलिड माना जाता है और कहीं भी जब नौकरी लेने जाता है तो उसे डिग्री की प्राथमिकता को लेकर कोई समस्या नहीं आती। इसमें दो तरीके से रजिस्ट्रेशन हो सकती है, एक स्टेट काउंसिल में और और एक नेशनल काउंसिल में। आज मैं आपको छत्तीसगढ़ स्टेट pharmacy Council से संबंधित बेहतरीन जानकारी देने वाला हूं। पहले आपको काउंसिल में रजिस्ट्रेशन पाने के लिए ऑफिस के चक्कर काटने होते थे, पर अब रायपुर में फार्मेसी रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया को Online बदलने का फैसला किया गया है, जिससे छात्र अब अपने घर से ही आवेदन कर सकेंगे। यह प्रक्रिया अब औपचारिकता को छोड़कर आसान और सुगम बनाएगी। इसके पहले फार्मेसी रजिस्ट्रेशन के लिए छात्रों को ऑफलाइन आवेदन करना होता था, जिसमें काउंसिल के दफ्तर जाना आवश्यक था। इसके साथ ही छात्रों को कई बार दफ्तर जाने की आवश्यकता होती थी। अब छात्र अपने दस्तावेजों को Online जमा करके रजिस्ट्रेशन कर सकेंगे, जिससे उन्हें केवल एक बार फिजिकल वेरिफिकेशन के लिए काउंसिल के पास जाने की आवश्यकता होगी। इससे रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया तेजी में होगी और अब तक अट्ठाईस हजार से ज्यादा छात्रों का फार्मेसी रजिस्ट्रेशन हो चुका है। इससे रायपुर के फार्मेसी छात्रों को अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित करने का अधिक समय मिलेगा और यह फार्मेसी क्षेत्र में विकास को बढ़ावा देगा।